स्वागत है आप सभी का bank expert के एक फ्रेश वीडियो में। अगर आपको भी एक प्राइवेट बैंक में अपना Zero Balance Account open करना है, क्योंकि प्राइवेट बैंक का बेनिफिट यही होता है कि सर्विसेज बहुत ज़्यादा फास्ट मिलती हैं, then आप AU bank में अपना Zero Balance Account open कर सकते हो। अकाउंट ओपन का जो प्रोसेस है बहुत ज़्यादा ईजी है। आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो। बस आपके पास दो ही डॉक्यूमेंट होने चाहिए, एक आधार कार्ड और एक पैन कार्ड। अगर ये दो डॉक्यूमेंट आपके पास हैं then आपका अकाउंट घर बैठे विद इन फाइव मिनट में ओपन हो जाएगा। और प्राइवेट बैंक होने की वजह से इसकी सर्विसेज बहुत ज़्यादा फास्ट मिलती हैं। और ये जो AU bank का Zero Balance Account है, ये बहुत सारे बेनिफिट्स भी ऑफर करता है। इसके बारे में आगे पूरी डिटेल में मैं डिस्कस करता हूँ, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूँ, मेरा नाम है शुभम, आप देख रहे हो bank expert चैनल। अगर आपको हमारी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती है तभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिएगा एंड वीडियो को भी लाइक जरूर करिएगा। क्विकली आपको बता दूं कि AU bank में मल्टीपल टाइप्स के अकाउंट ओपन होते हैं, तो आपको Zero बैलेंस वाला अकाउंट ही ओपन करना है। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से जाके इस Zero Balance Account को आप ओपन कर सकते हो। बस आपके पास में आपका आधार कार्ड और पैन कार्ड होना चाहिए, क्योंकि वीडियो केवाईसी होगी तो वो आपको दिखाना पड़ेगा। तो चलिए बेनिफिट्स के बारे में बताता हूँ। तो AU bank का जो Zero Balance Account है ये ऑनलाइन तो ओपन हो जाएगा, लेकिन इसमें एवरेज बैलेंस मेंटेन करने वाला कोई रूल नहीं है, यानी कि आप इसको Zero Balance Account की तरह ही यूज कर सकते हो। कभी भी आपको कोई चार्ज नहीं देना पड़ेगा अगर इस अकाउंट में बैलेंस नहीं होता है तो। जैसे ही आपका अकाउंट सक्सेसफुली AU bank में ओपन हो जाता है, then आपको एक डेबिट कार्ड मिल जाता है, ट्वेंटी पेजेस की चेकबुक मिल जाती है और एक पासबुक मिलता है। वैसे आप चेकबुक हर साल ले सकते हो ट्वेंटी पेजेस तक की, आपको उसके लिए कोई पैसा नहीं देना पड़ेगा। इस बैंक अकाउंट के साथ पे जो डेबिट कार्ड दिया जाता है बहुत ही ज्यादा स्पेशल है, क्योंकि इस डेबिट कार्ड से आप free domestic airport lounge access का बेनिफिट ले सकते हो। जनरली आपको Zero Balance Account में तो कोई बैंक अभी ऑफर नहीं करता है। और ये जो डेबिट कार्ड है ये रुपए प्लेटिनम नेटवर्क पर आता है, तो इंडिया के बाहर भी इस कार्ड को आप यूज कर सकते हो। वैसे मैं एक बात और बता दूं कि इस अकाउंट पर मिलने वाला जो डेबिट कार्ड है वो बेसिकली लाइफ टाइम फ्री नहीं है, तो पर ईयर वन फिफ्टी रुपीज की फीस देनी होगी। लेकिन ये जिस टाइप के प्रीमियम बेनिफिट्स ऑफर करता है उसके हिसाब से ये फीस बहुत ही कम है। इवन अगर आप दूसरे Zero Balance Account के डेबिट कार्ड की फीस देखोगे तो वो लगभग से थ्री हंड्रेड रुपीज के आसपास होती है। उसके हिसाब से ये बहुत ही कम ले रहा है एनुअल फीस। इस बैंक अकाउंट पर मिलने वाले डेबिट कार्ड के ट्रांजैक्शन लिमिट के बारे में बताऊं तो अगर आप AU bank का ही एटीएम यूज करते हो then आप अनलिमिटेड ट्रांजैक्शन कर सकते हो इसके डेबिट कार्ड से, इसकी कोई कैपिंग नहीं है। इवन अगर आप दूसरे बैंक का एटीएम यूज करते हो तो पर मंथ आपको फाइव ट्रांजैक्शन फ्री मिल जाती है। उसके बाद अगर कोई ट्रांजैक्शन करते हो तो पर ट्रांजैक्शन ट्वेंटी रुपीज की फीस लगेगी। और अगर इस बैंक अकाउंट का यूज करके आप यूपीआई पेमेंट करते हो, एनईएफटी, आरटीजीएस, आईएमपीएस करते हो तो ये सारी ट्रांजैक्शन अनलिमिटेड होती हैं, इसमें आपको किसी भी टाइप की फीस नहीं देनी पड़ेगी। वैसे आप हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हो और हमारा एक Whatsapp Channel है, वहां पे भी जाके हमें फॉलो कर सकते हो। दोनों लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, क्योंकि वहां पर मैं रेगुलर अपडेट्स पोस्ट करता रहता हूं। लेकिन अगर आप इस Zero Balance Account के डेबिट कार्ड को इंटरनेशनली यूज करोगे तो थ्री पॉइंट फाइव परसेंट का फॉरेक्स चार्ज देना पड़ेगा, जो मेरे हिसाब से बहुत ही ज्यादा हाई है।
तो इस डेबिट कार्ड से बेसिकली आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन मत करना, अदरवाइज बहुत ही चार्जेस आपको देने पड़ेंगे। तो अब जान लेते हैं इस बैंक अकाउंट के इंटरेस्ट रेट के बारे में। तो अगर आप AU bank के Zero Balance Account में एक लाख से कम रुपए रखते हो तो आपको 3.5% का इंटरेस्ट रेट पर ईयर मिलेगा। और अगर उसी अकाउंट में एक लाख से लेके दस लाख रुपए के आसपास हैं तो पर ईयर आपको 5% का इंटरेस्ट रेट दिया जाएगा। और अगर 10 लाख से लेकर 25 लाख रुपीस हैं तब आपको 7% का इंटरेस्ट रेट पर ईयर मिलेगा। और 75 लाख से 1 करोड़ है तो उस पर भी 7% का इंटरेस्ट मिलेगा। और 1 करोड़ टू 5 करोड़ के बीच में है तो उस पर 7.25% का इंटरेस्ट रेट मिलेगा। और 5 करोड़ से अगर एबव है देन फिर आपको उस पर भी 7% का इंटरेस्ट रेट पर ईयर मिलेगा। जिसके पास में 25 लाख से लेकर 1 करोड़ के बीच में होगा उसी को 7.25% का इंटरेस्ट रेट एनुअली मिलेगा। अब जैसे कि जो मिडिल क्लास फैमिली है जिसके पास इतना पैसा होगा वो तो Zero Balance Account कभी भी ओपन नहीं करेगा। तो अगर आप इसके नॉर्मल इंटरेस्ट रेट को ही देखते हो, अगर एक लाख से कम बैलेंस है आपके सेविंग अकाउंट में तो 3.5% का इंटरेस्ट रेट ऑफर करता है। लेकिन यही सेम इंटरेस्ट रेट अगर आप बड़े बैंक्स को देखोगे जो प्राइवेट बैंक्स हैं वो भी इतना इंटरेस्ट रेट अपने सेविंग अकाउंट पर ऑफर नहीं करते हैं। तो बेसिकली देखा जाए तो अगर आपको जो यहाँ पर इंटरेस्ट रेट मिलता है वो भी काफी अच्छा मिल जाता है कंपेरेटिवली दूसरे बैंक से। एक और एडवांटेज मिलती है इस बैंक अकाउंट पर कि आप 24/7 के कस्टमर केयर से कनेक्ट कर सकते हो। अगर कुछ इशू आता है आपके अकाउंट से रिलेटेड, इवन वीडियो कॉल की भी फैसिलिटी है तो वीडियो कॉल पे भी आप बात कर सकते हो उनके बैंक एम्प्लॉय से, और इनका जो ऐप है उसका भी यूज कर सकते हो। और अगर कुछ और इशू आता है तो नियर बाई आपके जो AU की ब्रांचेस होंगी वहां पे भी जाके आप अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन ले सकते हो। तो मल्टीपल ऑप्शंस मिलते हैं। अगर कुछ इशू आता है आपके बैंक अकाउंट से रिलेटेड तो आपको परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तो अगर देखा जाए AU bank का ये जो Zero Balance Account है ये काफ़ी अच्छे बेनिफिट्स ऑफर करता है। पहले तो इसमें कुछ भी एवरेज बैलेंस मेंटेन करने वाला रूल नहीं है, हमेशा इसको Zero Balance Account की तरह ही यूज कर सकते हो। फिर इसमें डेबिट कार्ड पर मिलने वाला जो डोमेस्टिक airport lounge एक्सेस वाला बेनिफिट है, ये तो अच्छे अच्छे क्रेडिट कार्ड्स पर भी ये बेनिफिट नहीं मिलता है, तो वो बेनिफिट आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाता है। बाकी इसके इंटरेस्ट रेट भी हाई है और ऑनलाइन कोई ट्रांजेक्शन करना चाहो तो उस पर भी कोई चार्जेस वगैरह नहीं लगते हैं। अगर आपको भी इंटरेस्ट हो AU bank में अपना Zero Balance Account open करने का तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके इस बैंक अकाउंट को आप इजिली ओपन कर सकते हो। फिर भी कोई कंफ्यूजन क्वेरी हो इस बैंक अकाउंट से रिलेटेड तो कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं मिलता हूं आपसे अपनी अगले वीडियो में।